जब से राहूल जी नेता बने है, इस देश की रागनिती में बहुत आमुल्चुर परिवर्तन है। पहले सच्चे मुद्दों को तोड़ मरोड कर लोगों के सामने रखा जाता है। इतना तो पोली रिगल पार्टिया करती थी। मगर कभी भी जूठी बात को मुद्दा नहीं बनाया जाए। राभुल गांधी जी ने बड़ंपरा करी। कि जूठी बात को ही मुद्दा बनाया जाए। और इसका एक सबसे अच्छा उदारण अगनेवीरी योधना है। मैं आज अगनेवीरी योधना के बारे में थोड़ा डीटेल बात इसलिए करना चाहता हूं। कि देश बर में भ्रांती फिलाई जा रही है। कि चार साल के बाद 75 प्रत्सत अगनेवीरों को कोई भविस्य ही नहीं है, इनका जीवन बरबाद हो जाएगा। दर असल योधना है कि 100 बच्चे अगनेवीर बनते हैं तो उसमें से 25 प्रतिसत तो सिधा सेना में पर्मेनेट पोस्टिंग हो जाएगा। अब जो 75 प्रतिसत बचे बचे हैं, युवा बचे हैं, इनके लिए भाजपा सासी सभी राज्य सरकारों ने अपनी पुलिस फोर्स में 10 प्रतिसत से 20 प्रतिसत रिजर्विशन किया है। और केंद्र सरकार के पेरा मिलिटरी फोर्सी जितने भी हैं, उसमें भी 10 प्रतिसत रिजर्विशन किया है। उनको रिजर्व सीटों के उपरांद सीलेक्शन में भी कई सारी रियायते दी हैं। जैसे उमर की रियायत दी है, कि इनकी एज ग्रूप में रिलेक्शेशन दिया है। उसके बाद एग्जैमनेशन में कुछ एडवन्टेजीज दिये हैं। फीजिकल भी नहीं करनी है। अब यह सारी रियायतों के बाद सायद ही कोई अगनी वीर ऐसा बचेगा, जो स्टेट की पुलिस फोर्स ये सेंटर पेदा मिलेटी फोर्स में ना आया हूँ। अगर कोई नहीं जाना चाहता है, तो तो अलग ही बात है। पर इसके अलावे भी धेर सारे सिक्यूरिटी, प्राइविट सिक्यूरिटी एजन्सीज और कंपनियों ने भी अगनी वीर के लिए प्राइविटी ताई की है। अब एक युवा चार साल सरकारी खर्चे से ट्रेनिंग करेगा, ट्रेन हो जाएगा, चार साल उसको भारी तनखवा भी मिलेगी और चार साल के बाद पैंसन नुमा ग्रेजूइटी वाली पूरे जीवन की नौकरी भी मिलेगी। इसमें किसका नुकसान होने वाला है। राहूल गांदी जी अपने पार्टी के फाइदे के लिए सरासर जूट लोगों के बीच में फैला रहे हैं और जनता को गुमरा करें। मेरा आप सभी से निवेदन हैं। हिमाचल जैसे छोटे पदेश के अंदर इस तरह की जूठी बाते फ्यलाते हैं। आप लोग यह मेरी बात को इवाओं के लिए पूर्व सेना के हमारे जवानों के परिवारों के बीच में यह बात को जरूर पहुचाई है। नौकरी सभी को मिलनी है, या तो सेनारी की मिलनी है, या तो पूलीस की मिलनी है, या पेरा मिलिटरी फोर्सीस की मिलनी है। सबको पैंशन मिलना है, सबको ग्रेजूटी मिलना है, और सारे सरकारी फाइदे भी मिलना है। तो राहूल जी का जो जूट बोलने की आदत है बार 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 जूट को बोलते जाना अगने विर इसका बेस्ट एकजम्पल है धन्यवाद